नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ मेष लगन व मकर राशि का वर्ष 2022 का राशिफल। सबसे पहले आपको नव वर्ष की बधाई कि वर्ष 2022 आपके लिए शुभ जाए। अब हम बात करते हैं कि मेष लगन व मकर राशि के लिए वर्ष 2022 कैसा जाएगा। मेष लगन का क्या अर्थ है कि आपकी लगन कुंडली में जो पहला भाव है उसमें एक नंबर लिखा है, इसका अर्थ है आपका मेष लगन है। चंद्रमा दशम भाव में बैठा है दस नंबर में, इसका अर्थ है आपकी मकर राशि। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर मेष लगन व मकर राशि का बनता है तो ये वीडियो आपके लिए है। मेष लगन व मकर राशि के लिए वर्ष 2022 कैसा है? मेरा ये मानना है कि अगर आपका मेष लगन व मकर राशि का कॉम्बिनेशन है तो वर्ष 2022 के लिए आप एक भाग्यशाली जातक हैं। वर्ष के आरंभ में ही आपके सामने काम बनने का समय आ जाएगा। जनवरी से ही आपके पास काम बनने के समय उपलब्ध हो जाएंगे और जनवरी के करते करते अप्रैल में उनतीस अप्रैल 2022 को शनि महाराज भी मेष लगन के एकादश में आ जाएंगे। शनि महाराज के मेष लगन के एकादश में आने से इच्छा पूर्ति के भाव में जो शनि महाराज विचरण करेंगे उनतीस अप्रैल से 12 जुलाई तक, वो मेष लगन के जातकों के लिए बहुत शुभ साबित होगा। उनकी इच्छाओं की पूर्ति होगी, उनके रुके हुए काम होंगे, जॉब नहीं थी जॉब मिल जाएगी, प्रमोशन हो सकती है, आप व्यापार में किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। लंबे समय से आपका कोई काम रुका हुआ था तो वो उनतीस अप्रैल से 12 जुलाई के बीच में हो सकता है। और वर्ष का जब आरंभ होगा तो उनके इच्छा पूर्ति के भाव पर देवगुरु बृहस्पति होंगे। तो इस तरीके से वर्ष में उनके काम बनते दिखाई दे रहे हैं और मकर राशि से देवगुरु बृहस्पति दूसरे भाव में बैठे हैं वर्ष के आरंभ में और उनकी दशम भाव पर दृष्टि है। तो आपके लिए मेष लगन व मकर राशि के लिए कैरियर के लिए जो शुभ समय निकल कर आता है वर्ष 2022 में, वो शुरू होता है जनवरी से और वो रहता है सितंबर तक। जनवरी से लेकर सितंबर तक आपके लिए कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं घटती रहेंगी और उसमें भी उनतीस अप्रैल से लेकर 12 जुलाई तक का समय आपका विशेष शुभ समय है। ये वो समय है जब आपकी इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। आपका लंबे समय से कोई काम रुका हुआ था तो वो अप्रैल से जुलाई के बीच में हो सकता है। अगर आप मेष लगन व मकर राशि के जातक हैं और अभी तक आपके पास जॉब नहीं थी तो आपको इस वर्ष जॉब मिल सकती है। और अगर आप अपनी वर्तमान जॉब को बदलना चाहते हैं तो उसके लिए बड़ा शुभ समय है। और अगर आप अपनी प्रमोशन के लिए प्रयास करना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय शुभ है और आप चाहें तो अपने ट्रांसफ़र के लिए भी प्रयास कर सकते हैं। धन के लिए वर्ष ऐसा है कि मेष लगन व मकर राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति में इस वर्ष सुधार होगा। आर्थिक स्थिति जो गड़बड़ा रही थी वो इस पर सही हो जाएगी। अचानक ही कहीं से धन आने का सोर्स बनेगा और जो व्यापारी वर्ग है उनके लिए धन लाभ का विशेष योग इस वर्ष बना हुआ है।
विद्यार्थियों का समय अच्छा है क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की पंचम भाव पर दृष्टि है और वो गुरु वक्री होकर भी पंचम को देखेंगे तो आपके लिए पूरे वर्ष पढ़ाई का समय अच्छा है। और अगर आप प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो लग के तैयारी करिए, ये वर्ष ऐसा है कि आपको जॉब मिलने की संभावना बनती है। जो अपने विवाह के लिए प्रयासरत हैं उनका इस वर्ष विवाह हो सकता है। शनि मकर में गोचर कर रहे हैं, उनकी सप्तम पर दृष्टि है और देवगुरु बृहस्पति भी सप्तम में दृष्टि दे रहे हैं और आगे चलकर मकर राशि से भी गुरु मीन में आके सप्तम को दृष्टि देंगे तो विवाह होने की संभावना बनती है। जो संतान प्लान करना चाहते हैं वो इस वर्ष वर्ष के आरंभ में संतान प्लान कर सकते हैं, आपको संतान से जुड़ी खुशखबरी मिल सकती है। पर एक सावधानी जरूर रखिएगा कि 12 अप्रैल 2022 को मेष लगन से गुरु बारहवें हो जाएंगे। मेष लगन से जो गुरु बारहवें हो जाएंगे उनका संबंध छठे और आठवें भाव से हो जाएगा। इसलिए अगर आप मेष लगन व मकर राशि के जातक हैं और आपके वर्तमान में इस समय कोई कोर्ट केस चल रहा है तो 12 अप्रैल 2022 के बाद उस कोर्ट केस में सावधानी रखिएगा। हाँ, आगे चलकर जब गुरु वक्री हो जाएंगे तब इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन जब तक गुरु मार्गी रहते हैं वो आपके लिए टेंशन का समय है, इसलिए कोर्ट केस में सावधानी रखिएगा। और आगे बढ़कर किसी से किसी प्रकार का लड़ाई झगड़ा मत मोल लीजिएगा, क्योंकि बारहवां गुरु जो होता है वो कई तरह के कोर्ट केसेस वगैरह में आपको फंसा सकता है और वो आपके लिए नेगेटिविटी आ सकती है। एक तो ये सावधानी। दूसरी, बारहवां गुरु यात्राएं बहुत कराता है, अचानक ही आपकी इस वर्ष यात्राएं हो सकती हैं और इस वर्ष आपके खर्चे खूब होंगे। और साथ ही क्योंकि नवेश द्वादश में जा रहा है इसलिए अपने पिताजी के स्वास्थ्य का इस वर्ष विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। पिताजी के स्वास्थ्य को लेकर किसी प्रकार की इच्छा हो सकती है। और 12 अप्रैल 2022 के बाद आपके लिए एक योग बनता है कि नवेश द्वादश में जा रहा है, अगर आपको यहाँ पर जॉब नहीं मिल रही तो कोशिश करें आप अपने जन्म स्थान से दूर जॉब ढूंढें या विदेश जाके जॉब ढूंढें तो आपको जॉब मिलने की संभावनाएं अच्छी बनेगी, क्योंकि गोचर में नवेश जो है द्वादश में चल रहा होगा। तो मेरा यह मानना है कि मेष लगन और मकर राशि के लिए वर्ष जो है अट्ठावन परसेंट तक बढ़िया जाएगा। अभी अट्ठावन से बासठ या पैंसठ हो सकता है, बशर्ते आपकी दशाएं शुभ हों। आपकी मेष लगन में दशाएं कब शुरू शुभ होंगी? जब आपकी पंचमेश सूर्य की, भाग्येश गुरु की और लग्नेश मंगल की ये दशाएं चल रही होंगी तो ऐसी स्थिति में दशाएं शुभ होंगी। अगर गुरु की, मंगल की या सूर्य की दशा चल रही होगी, महादशा या अंतर्दशा चल रही होगी तो आपके लिए गोचर शुभ होगा, तब आपको अट्ठावन की जगह पैंसठ परसेंट तक रिजल्ट मिल सकता है। लेकिन अगर दशाएं थोड़ी नेगेटिव हुई तो अट्ठावन से पचास भी जा सकता है। दशाएं कब नेगेटिव होंगी आपकी? जब आपकी कुंडली में षष्ठेश बुध की दशा चल रही होगी, षष्ठेश बुध की दशा चल रही होगी या आपकी कुंडली में भाग्य सप्तमेश शुक्र की दशा चल रही होगी, तो ऐसी स्थिति में दशाएं थोड़ी सी नेगेटिव हो जाएंगी। उस स्थिति में ध्यान रखिएगा। अगर शुक्र की दशा चल रही है तो शुक्र आपका डबल मार्केश है, तो अपना हेल्थ को लेकर विशेष सावधानी रखिएगा। तो दर्शकों, ये मेरा मानना है कि मेष लगन व मकर राशि के लिए वर्ष अट्ठावन परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और उसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।